So what's up guys, first of all welcome to our channel Help hai beta.
नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में GK के उन क्वेश्चन को लाए हैं जो विगत वर्षों में कई एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और आगे भी इनके पूछे जाने की संभावनाएं 99% है। तो पहला क्वेश्चन है, भारत में ऊर्जा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? ऑप्शन है नाभिकीय ऊर्जा, कोयला, पेट्रोल या फिर जल विद्युत। तो वीडियो में जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं हर क्वेश्चन का आंसर गेस करने के लिए आपको तीन सेकंड का समय मिलेगा। तो इस क्वेश्चन के लिए आपका समय शुरू होता है अब। आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी कोयला। भारत में ऊर्जा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत कोयला है। क्वेश्चन सेकंड है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 28 फरवरी को। 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन थर्ड है, भारत में समुद्री तट रेखा वाले राज्यों की कितनी संख्या है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 9। भारत में समुद्री तटरेखा वाले राज्यों की संख्या 9 है। क्वेश्चन फोर है, भारत और चीन के बीच कौन सी रेखा सीमा निर्धारण करने का कार्य करती है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी मैकमोहन रेखा। भारत और चीन के बीच सीमा निर्धारण करने वाली रेखा का नाम मैकमोहन रेखा है। क्वेश्चन फाइव है, भारत एवं पाकिस्तान को विभाजित करने वाली रेखा क्या कहलाती है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए रेडक्लिफ रेखा। भारत एवं पाकिस्तान को विभाजित करने वाली रेखा का नाम रेडक्लिफ रेखा है। क्वेश्चन सिक्स है, भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश के साथ है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बांग्लादेश के साथ। भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा बांग्लादेश के साथ है। क्वेश्चन सेवन है, भारत की सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग किस राज्य में अवस्थित है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जम्मू और कश्मीर में। भारत की सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग जम्मू और कश्मीर राज्य में स्थित है। क्वेश्चन एट है, भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम पर्वत श्रेणी है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हिमालय पर्वत श्रेणी। भारत की हिमालय पर्वत श्रेणी भारत की नवीनतम पर्वत श्रेणी है। क्वेश्चन नाइन है, अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए गुरु शिखर। अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर गुरु शिखर कहलाता है। क्वेश्चन टेन है, नर्मदा नदी का अधिकांश भाग भारत के किस राज्य में बहता है?
आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मध्य प्रदेश में। नर्मदा नदी का अधिकांश भाग भारत के मध्य प्रदेश राज्य में बहता है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हमारे चैनल पर इसी तरह का कंटेंट हमेशा प्रोवाइड किया जाता है जो कि आपकी स्टडी से रिलेटेड काफ़ी हेल्प करता है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले जिससे कि आपको आने वाली सभी GK की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए हम मिलते हैं आपसे किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care, thank you.